थाट नाम की समू कला प्रदर्शनी का आउजिन किया गया है और यहाँ इत्यादी फाउंडेशन के द्वारा कलाकारों को प्रोसाहित करने का कारिफी किया जा रहा है इस प्रदर्शनी का आउजिन यहाँ भब इस्तर पर हो रहा है विख्या पडर अधारित अश्र प्रदर्श्री में कलाकारों की पैटने प्रदर्श्र के गई और कलाकारों के द्वारा पनाई गए इंग जोटियां और कलाकितने को प्रदर्श्री को कि पतर। इसके लावां फांडीशन कलाकारों को को साहिए करने कानाम लंडेवां पिषिछागी रावी मूजिक फेस्टिवल का ये पांचवा साल था जिसमें मेरे कॉलेज के भी कुछ साथी हैं और कुछ सीनियर आठिस्ट भी है जिनके साथ मुझे पेंटिंग बनाने का मौका मिला ह मैंने अपनी पेंटिंग के जरी अपनी बात बताने की कोशिश की है किस तरह समाझ की बुराईएं, समाझ की अच्छाईया हैं ये सारी पेंटिंगों में आप देख सकते हैं इस तरह से sculpture work भी है यहाँ पे यह चार दिन की प्रदर्शनी है आप इसे आकर देख सकते हैं सुबह नाट आठ नाम की यह समू चित्रकला प्रदर्शनी इसका आयोजन इत्यादी आठ फांडेशन ने किया है और यह चार दिवसी चित्रकला और मूर्ती कला प्रदर्शनी है इसमें जबलपूर के युवा प्रशिक्षु कलाकार और कुछ वरिष्ट कलाकारों के कृतियां भी यहाँ पर दिखाई गई है और इस प्रदर्शनी का मुख्य उद्देश यही है कि जो कलाकार जो युवा कलाकार शहर में काम कर रहे हैं उनकी कृतियों को जादा से जादा लोगों के बीच हम प्रस्तुत कर सकें और इस इसी उद्देश को लेकि इत्यादी आठ फांडेशन काफ मारे बीच झाउड़ पांडेश है